TAG TV updates you about Corona situation in Canada and around the globe Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV Bank of Canada ने महंगाई में मजीद इजाफ़ी की पेश कोई कर दी Governor Bank of Canada का कहना है कि महंगाई में इजाफा Canadian के लिए challenging होगा शरह सूद में तवक्को से पहले इजाफा हो सकता है मेंसी सागा की मेर काउंट इयो के री ओपनिंग प्लान पर तश्वीश का इसार बोनिक रॉंबी का कहना है कि शहर इस्पतालों पर परते दबाव से निमट रहा है कुछ इलागों में केसिस में मामूली इजाफा देखने में आया है केनिड़ा भर में कुरोना वारस के फिलाव में इजाफा जारी मरीजों की मजमीत आदा 17,9,536 तक जा पहुँची हलाकते 18,881 हो गई पाकिस्तान ने अमरीका को फज़ाई हुदूत अक्रिसाई जारी रखी हुई है पेंटागोन और रिदार का कहना है कि फज़ाई हुदूत खुली रखने के लिए बात चीच जारी है पाकिस्तान किसी के भी खिलाफ अफ़ानिस्तान को बेरोनी हमलों के लिए महफूस ठीकाने के तौर पर नहीं देखना चाता काईवान में अमरीकी अफ़ाज की मौजूदगी का इंकिशाफ चीन ने नाकाबल कबूल करा दे दिया चीन का कहना है कि इस तरह की अग्ड़माद अमरीका और चीन के तालुकात के लिए खतरनाख साबित हो सकते हैं दुनिया भर में कुरोना वार्थ से 24 करोर 64 लाग 31,765 मतासिर अमवात 49,9,9,464 हो गई 22,32,444,444 कुरोना मरीज जियाफ हो चुके हैं हेड्लाइज आपने जानी और अब खबरे तफसील के साथ बैंक ऑफ कैनिड़ा ने इस बात का इशारा दिया है कि शरह सूद में इजाफा तवक्ष से पहले हो सकता है इस अबाले से मजीद चानते हैं बैंक ऑफ कैनिड़ा ने इस बात का इशारा दिया है कि शरह सूद में इजाफा तवक्ष से पहले हो सकता है मरकजी बैंक की जानब से पेशन गोई की गई है कि सालाना अफरात जर की शरा बाकी साल के दोरान उपर की तरफ बढ़ेगी कि सालाना अफरात जर की शरा बाकी साल के दोरान पढ़ती रहेगी जो आसतन 4.75 पीसद है और अगले साल 3.4 पीसद रहेगी जो इसके 2.4 पीसद की साब का पेश कोई से ज्यादा है अफराते जर 2023 तक अपने 2 पीसद हदफ पर वापस आएगी किम्तों में इजाफे का सबब आलमी कुवते हैं जिन्होंने सप्लाइ चेन को जिन जोड़ दिया है कंपनियों के खराजात में इजाफा किया है और तलब में अश्या की फराही महदूद कर दी है बैंक को तवक्व है कि साल के आखर में सप्लाइ के बत्तरीन मसाइल का सामना करना पड़ेगा बैंक आफ कैनेडा के गवर्नर टिफ मैकलम ने कहा है कि ज्यादा कीमते कैनेडियन्स के लिए चालेंज है जिससे उन के लिए अपने बिलों को पूरा करना मुश्किल हो जाता है किमतों में इजाफे को कम होना चाहिए क्यूंके आर्जी मसाइल खुद ही हल हो जाते हैं और अगर नहीं तो बैंक अफरादेजर को कंट्रोल में रखने और उसे मरकजी बैंक के कंफर्ट जोन में वापस लाने के लिए काम कर सकता है और करेगा मिससागा की मियर बोनी क्रॉम्बी का कहना है कि उन्हें करोना वार्ष की बागी तमाम पाबंदियों को खتم करने के लिए सूबे की मतवक्ख़ टाइंड लाइन के बारे में शदीद तहफूजात है इस हवाले से मजीद चानते हैं मिसी सागा की मियर ने सूबे की री ओपनिंग प्लैन से मतालग तश्वीश का इजार किया है मिसी सागा की मियर बौनी क्रॉम्भी का कहना है कि उन्हें कोविड नाइन्टीन की बाकी तमाम पाबंदियों को खतम करने के लिए सूबे की मतवके टाइम लाइन के बारे में शदीद तहाफ़जात है क्योंकि शहर अपने अस्पतालों पर बढ़ते हुए तनाव से निमट रहा है सिटी आफ मिसी सागा की हबतावार COVID-19 ब्रीफिंग से खिताफ करते हुए मिर बॉनी प्रामबी ने कहा कि ट्रीलियम हेल्फ पार्टनर्स में इस वकग COVID-19 के 22 मरीज है जो एंटेरियो के किसी भी दूसरे अस्पताल के नेटवर्क में सबसे ज़्यादा है हमारे केसिस की तादात में मसलसल कमी वाकिया हुई है हमने मिर्सी सागा में कुछ अलाकों में COVID-19 के कुछ केसिस देखे है पील पाबलिक हेल्थ ये समझने के लिए सफ महनत कर रही है के ऐसा क्यों हो रहा है उन्होंने कहा कि हम जो जानते हैं वो ये है कि मिर्सी सागा में कुछ अलाके ऐसे हैं जहां बाकी शहर के मकाबले में वैक्सिनेशन की शरह कम है जिसकी वज़ा से बड़ी तादात में रहाईशी खत्रे की स्थमें हैं प्रॉम्भी ने कहा कि वो पुर उमीद है कि सुरतिहाल बहतर हो जाएगी उन्होंने कहा कि उन्हें तश्वीश है कि फॉर्ट हुकूमा सहते आमा के बाकी अग्नमात के लिए बहुत तेजी से आगे बढ़ेगी सूबे ने रेस्टोरान, पार्स, खेलों और तफ्रीही सहूलियात और कसीनों समेत बास एदारों में दाखले पर वैक्सिनेशन की अपनी जरूरियात को खतम करने के लिए 17 जनवरी 2022 की हदफ की तारे मुकरर की है उनका कहना था कि जो बात काबल गोर है वो ये है कि पाबंदिया बहुत तेजी से उठाई जाती है और फिर केसिस में अचानक इजाफ़ा होता है हम देख रहे हैं कि बरतानिया जैसे मल्की अबादी का एक बड़ा हिस्सा मुकमलतार पर वैक्सिन लगाए चाने के बावजूद मौमलात में इजाफ़े से निमट रहा है अंटेरियो सुबह में करोना केसिस की तादा सबसे ज़्यादा है सुबह भर में करोना वारस से मतासर होने वालों की तादाद पाच लाग 98,840 तक जा पहुंची है मजीद तस्सिलाव इस रिपोर्ट में कینیडा भर में करोना वारिस के फैलाओं में इजाफा जारी है आखरे इतलाद के मताबिक कینیडा भर में करोना के मरीजों की मचमुई तादाद 17,9,536 तक जा पहुची है जबके हलाकतیں 28,881 हो गई मुर्ग भर में 16,52,749 से जायत मरीज सहतियाब हो चुके है आंटेरियो सुबे में करोना केसिस की तादाद सबसे ज्यादा है सुबे भर में करोना वारिस से मतासर होने वालों की तादाद 5,98,840 तक जा पहुची है जबके हलाकतों की तादाद 8,862 है कینیڈا में करोना वाइरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकते क्यू बैक सूबे में हुई हैं सूबे में करोना वाइरस के मचमुई केसिस की तादाद 4,24,291 है जबके सूबे में करोना वाइरस के 22 होने वाली हलाकतों की तादाद 11,485 तक पहुँच चुकी है कینیڈین सूबे अलबर्टा में भी इस मौलिक वाबा में इजाफा देखने में आ रहा है अलबर्टा सूबा इस वक्क करोना वाइरिस की वज़ा से बहरानी सूरतिहाल का सामना कर रहा है सूबे में 3,22,386 अफराद करोना वाइरिस से मतासिर हुए हैं जबके 3,73 अफराद हला हो चुके हैं ब्रेडिश कॉलंबिया में केसिस की तादा 2,4,330 है जबके सूबे में करोना वाइरिस से होने वाली हलाकतों की तादा 2,137 है पैंटागोन की सीनियर और अधिदार ने कांगरेस को आगाह किया है कि पाकिस्तान ने अमरीका को अपनी फजाई हुदू तक रसाई जारी रखी हुई है और दोनों फरीकें ये रसाई खुले रखने के लिए बातचीद भी कर रहे हैं इस हवाले से मज़ीद चानते हैं पैंटागोन के सीनियर और अधिदार ने कांगरेस को आगाह किया है कि पाकिस्तान ने अमरीका को अपनी फजाई हुदूत तक रसाई जारी रखी हुई है और दोनों फरीकें ये रसाई खुले रखने के लिए बातचीद भी कर रहे हैं रिपोर्ट के मताबक अमरीकी अंडर सेकरेटरी दिफा बराय पॉलिसी कॉलिन काहल ने सेनिट की आर्म्ड सर्विसिस कमीटी से ये मालूमात अगवानिस्तान जनूबी और वस्ती एशिया के खितों में सलामती से मतालिक खुली या बंसमात के दोरां शेर की वो कमीटी के चेर्मिन सेनिटर जैक रैट के सवाल का जवाब दे रहे थे कि जिन्होंने अंडर सेकरेटरी से पैनल को पाकिस्तान के साथ इंसिदाते देश्चतगर्दी के हवाले से इसके तावन से मतालिक मोहायदे पर अपडेट करने का कहा सेनिटर ने हालिया मीडिया रिपोर्ट्स का हवाला दिया कि जिनमें दावा किया गया था कि पाकिस्तान दहशतگर्द तन्दीम दाइश पर हमले के लिए तावान के साथ काम कर रहा ही कालन काहल ने खुरी समात में बताया कि पाकिस्तान का एक चैलेंजिंग किर्दार है लेकिन वो अगवान सर्जमीन को ना सिर्फ अपने बलके दीगर मुमारे के खिलाव भी दहशतगर बेरूनी हमलों के लिए महफूस ठीकाने के तौर पर नहीं देखना चाहता उन्होंने बताया कि पाकिस्तान ने हमें अपनी फिजाई हदूत तक रसाई जारी रखी हुई है और हम ये रसाई खुली रखने के लिए उनसे बात चीत कर रहे हैं चीन ने ताईवान में अमरीका फाज की मौजूदगी के इनकिशाफ पर शदीद रदे अमल देते हुए इसे नाकाबले कबूल करार दे दिया मज़ी तफसिलाद जानते हैं इस रिपोर्ट में चीन ने ताइवान में अमरीकी अफ़ाज की मौजूदगी के इनकिशाफ पर शदीद रदे अमल देते हुए इसे नाकाबले कबूल करार दे दिया। ताइवान की सदर ने एक हालिया इंटर्वियू में इनकिशाफ किया कि अमरीका के कुछ एहलकार ताइवान की फोर्सिस को तर्बियत देने की गर्स से वहां मौजूद हैं। चीनी वजारते खरज़ा के तर्जमान का कहना है कि बीजिंग, अमरीका और ताइवान के दर्मयान असकरी राप्तों के खिलाफ हैं। इस तरह के एकदमाद अमरीका और चीन के तालुकात के लिए खतरनाक साबित हो सकते हैं। गुजिश्टा रोज भी बीजिंग की जाने से वाशिंग्टन को मतनब्य करते हुए कहा गया था कि अमरीका ने ताइवान कार्ट खेलना बंद ना किया तो दोनों मौमालिक के तालुकात खतरे में पढ़ जाएंगे। करोना वारिस की केसि जोर से अमबाद के अतबार से अमरीका ताहाल पहले नमबर पर है जहां इस वारिस से अब तक 7,63,784 अफराद मौत के मूँ में पहुँच चुके हैं। मजीद चानते हैं इस रिपोर्ट में। दुनिया भर में करोना वारिस से मतासरा अफराद की तादा 24,64,31,765 तक जा पहुची है जबके इस मूजी वारिस से अमबाद 49,9,464,64 हो गई जबके 22,32,74,44 करोना मरीज सहत्याब हो चुके हैं। करोना वारिस के केसिस और इस से अमबाद के एतिबार से अमरीका ताहाल पहले नमबर पर है जहां इस वारिस से अब तक 7,63,784 अफराद मौत के हूं में पहुच चुके हैं। जबके इस से बिमार होने वालों की मच्चुई तादाद 4,66,85,145 हो चुकी हैं। एक अरब से जायत अबादी वाला मौलग भारत करोना वारिस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नमबर पर है जहां इस वारिस से 4,57,221 हलाकते हो चुकी हैं। जबके इस से मतासिरा 3,42,46,157 मरीज सामने आ चुके हैं। तरकी में करोना वारिस से आमबाद 69,998 तक जाप पहुँची हैं जबके केसिस 69,6,535 हो चुके हैं। एरान में करोना वारिस से कुल अबाद की तादाद 1,25,998 हो गई जबके इसके कुल केसिस 69,9,402 हो गई। साओधी अरब इसी फैरिस में 55,5 नंबर पर पहुँच चुका है जहां करोना वारिस से अब तक कुल अबाद 8,708 से रिपोर्ट हुई हैं जबके मुम्लिकत में करोना मरीजों की तादाद 5,48,474 तक जा पहुँची है। टैग टीवी के पागसान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही मजीद ख़बरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं टैग टीवी टैग टीवी अपडेट्स यू अबाउट करोना सिचुएशन इन कानड़ा एंड अराउंड गलोग Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu, only at TAC TV